hi guys, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to the another new video. Mothervlogs में आप सभी का वेलकम है। आज का जो क्वेश्चन है, is 150 beat per minute a boy और ए girl? अगर 150 हार्ट बीट है तो क्या वो बॉय की होगी या फिर girl की होगी? ये क्वेश्चन मार्क है। तो कई सारी जो है लोग, उन्हें मिथ होता है कि वहम होता है कि 150 है तो ही बॉय होगा, girl नहीं होगी। तो वो सब कुछ डाउट भी क्लियर होंगे और आपके क्वेश्चंस के आंसर भी आपको मिलेंगे। और मैं अपने बॉय का एक्सपीरियंस भी यहाँ पर शेयर करूँगी, बिकॉज़ हर एक माँ की प्रेगनेंसी की जो जर्नी है वो सेम बिल्कुल भी नहीं होती और हर माँ का बच्चा स्पेशल होता है। मैं यहाँ किसी भी बच्चे को जज नहीं कर रही हूँ, जस्ट यहाँ पर जो क्वेश्चन है उसका आंसर आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आप परेशान ना हों। हर एक बच्चा एक बहुत बड़ी नेमत है कुदरत की, हमें जो देन है अल्हम्दुलिल्लाह। तो जो प्रेग्नेंट लेडीज़ होती है, पता नहीं उन्हें ऐसी एक्साइटमेंट सी होती रहती है कि जाने हमारे बच्चे के बारे में जाने, ताकि उसके बारे में कुछ शॉपिंग कर सके, उसके बारे में कुछ ख़रीदें, उसके बारे में कुछ ऐसी होती रहती है। ये मेरे साथ भी हो चुका है। जब मैं फ़र्स्ट टाइम प्रेग्नेंट थी तो मुझे भी एक्साइटमेंट होती थी कि मैं जानूँ मेरा बेबी क्या है, ऐसे अंदर से एक फीलिंग सी डेवलप होती थी। तो आगे ज़रूर बताऊंगी और एक्सपीरियंस भी। और पहले तो आंसर देती हूँ। Many myths surround the gender, मैं ये वर्ड को जेंडर में के उस ये वर्ड के बदले जेंडर बोल रही हूँ। Of an unborn baby, one is that early in pregnancy unborn boys have a faster heart beat than girls. जो baby बॉयज़ होते हैं उनकी हार्ट बीट जो है girl के मुकाबले थोड़ी ज़्यादा होती है। देर इज़ नो एविडेंस, यहाँ पर सबूत बिल्कुल भी नहीं। दैट इज़ ट्रू, ये सही है मगर सबूत तो नहीं है। Studies have the shown that there is no difference between male and female fetal heart rate. यहाँ पर सबूत नहीं है कि बॉय की ज़्यादा होती है, आ, मगर ज़्यादा होती है। ये एक क्वेश्चन मार्क बन के रह गया है। ज़्यादा भी होती है मगर सबूत नहीं है। और मेरे जो babyboy के टाइम 150 बीट पर मिनट आई थी, आप जाकर मेरे चैनल पे विज़िट करना, जो मेरी लास्ट डिलीवरी है उसमें मैंने शेयर करा हुआ है। और मेरी जो थर्ड आई थिंक मेरी जो स्कैनिंग रिपोर्ट है उसमें babyboy का जो fhr है 150 बीट पर मिनट है, fhr जो है मेरे बॉय का।
तो ज़रूरी नहीं कि मेरा जो एक्सपीरियंस है वो आप सभी का हो और आप सभी का जो एक्सपीरियंस है मेरा हो। तो मैं यहाँ पर जज नहीं कर रही हूँ, आप लोगों को नाराज़ भी नहीं कर रही हूँ, जस्ट जो क्वेश्चन का आंसर है वो दे रही हूँ। मेरा इरादा किसी भी मदर को हर्ट करने का नहीं है। वीडियो अच्छी लगी तो डू लाइक शेयर सब्सक्राइब, और आप लोगों का एक्सपीरियंस क्या है वो भी शेयर करना ताकि औरों की भी हेल्प हो आपके आंसर के ज़रिए। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखना। यहाँ पर एक्सपीरियंस और जो अपना जो एक्सपीरियंस की जर्नी है और विथ प्रूफ शेयर करती हूँ मैं, और बहुत सारे क्वेश्चन जो अदर लेडीज़ के जो मुझसे करते हैं उनके भी क्वेश्चन के आंसर देने की कोशिश करती हूँ इस वीडियो के फॉर्म में। वीडियो अच्छी लगी तो डू लाइक शेयर सब्सक्राइब और एक प्यारा सा कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरे चैनल का हिस्सा ज़रूर बनना। आपको यहाँ पर हेल्पफुल कंटेंट मिलता है बाय वीडियो फॉर्म। तो यही कोशिश करती हूँ कि मेरी फोर प्रेगनेंसी का एक्सपीरियंस इंक्लूड करते हुए आपके क्वेश्चन का आंसर दे सकूँ। Thank you for watching.